प्राचीन देवसान जिडी में हर साल की तरह इस साल भी हुआ मेले का आयोजन नमस्कार मैं हूँ सुचितरा कॉल और आप देख रहे हैं चेकवन डिश्टिल नेटवर्क हर साल की तरह इस साल भी जमूर डिस्ट्रिक अड्मिस्ट्रेशन ने जेडी में मेले का आयोजन किया डिविजनल कमिशनर संजीव वर्मा ने 12 नवंबर को इसका उत्गाटन किया यहाँ पर करीब 700 साल से इस मेले का आयोजन किया जाता है जहाँ पर बाबा जित्तो और गुवा कोडी का देव स्थान भी है यहाँ पर जम्मू से नहीं बलकी पूरे नॉर्दर्ण इंडिया से श्रदालू आते हैं और अपना माथा टेकते हैं और अपनी मननते मुकूरी करते हैं यहाँ पर मेले के अयोजन में आप देख सकते हैं जूले और तरह तरह के विबिन स्टॉल्ड हैं और यहाँ पर जो जम्मू कश्मीर सरकार है उसके जो विभिन विभाग है उनके भी स्टॉल्स लगाये जाते हैं और लोग यहाँ पर जो है खरीदारी करते वे देखे जा सकते हैं आपका नाम पुजारी जी? मेरा नाम अर्विन दत्य है अर्विन जी यहां पर बर्सों से प्रथा चली आ रही है जुड़ी मेले की क्या मानेता जुड़ी वी है इसके साथ जुड़ी वी मानेताओं के बार में हमारे दर्शकों को कुछ बताना चाहेंगे ये स्थान बावा जित्तों बुवा कोडी जी का है बुवा कोडी जो है वो मावैशनों का अंश हैं बावा जी ने 12 साल मावैशनों की भक्ती की निश्काम रोज सवेरे नीचे से दरवार पे जाते थे घार गोड से और वहां शनान करके मावैशनों का आशिरवाद लेते थे 12 साल की वाद मा वैशनों ने उन पर परसन होकर उनको वर्दान में उनके घर में लड़की होकर उन अपने अंच के साथ जनम लेने को वर्दान दिया यह उन दोनों का सती स्तान है यहां पर बावाजी का चीता जली और सात्में मावैश्णों का अंश बुआ कोडी जू है वो सात्में सती हुई यह मंदीर 700 साल पुराना है कार्थिक पोर्निमा को यहां पर उत्तर भारत का सबसे बड़ा मेला लगता है और कार्तिक पूर्निमा को ही मेला इसलिए लगता है कि यहां पर कार्तिक पूर्निमा को इस मंदिर की पतिस्टा हुई और जो उस वक्त साफसो साल पहले जो लोक थे उन्होंने यहां पर पहली वार खिचडी का भोग लगाया इसलिए चावल और दार की खिचडी का भोग लगता है मा वैशनों का अंच बुआ कोड़ी पांच साल की बाल कन्या है इसलिए उनको खिलोने बहुत ज़्यादा परसंद है उनको खिन्नू, गुडिया, बॉल, गाडिया मलब खिलोनों का उनको परसाद चड़ता है और बावाजी को खिचडी का परसाद चड़ता है कार्तिक मास को कार्तिक पूर्निमा को जो यहां पर मेला लगता है इसमें उत्तर भारत से पंजाब, हिमाचल, दिल्ली, हर्याना, उत्राखंड, यूपी, पूरा उत्तर भारत और हमारे भारत मूल से के लोग जो विदेशों में रह रहे हैं वो भी यहां पर आकर बावाजी को हजरी लगाते हैं क्योंकि बावाजी उनके कुल देव हैं, जठेरे हैं तो ये प्रथा साफसो साल से चलती आ रही है पीडी दर, पीडी जो लोग हैं, शर्दालू है उनके दादा, बरदादा, साफसो साल से यहां पर आकर अपनी मनोकामना मांगते हैं इसलिए उनका ध्रिट संकल्प, ध्रिट विश्वास है बावाजी के लिए और बावाजी उसको पूरा भी करते हैं इस समय हमारे साथ कुछ श्रदालू जुड़े वे हैं, जो कि लुद्याना से यहां पर दर्शिन करने के लिए आए हुए थे आई उनसे बात करते हैं जुक्तों सुड़े हैं यहां पूरी फैमिली यातिक यह मेला एसा मेला है कि हम यहां पर कटहें ci रहके एक शैर में रहे करके मनले बात हैं यहां पर सारे कट्षे हो जाते है US फोथ मजय मजा आता है कि आपका नाम सक्सी यहाँ एक इस मांदे व्हुत में अलगते हैं और नाम यहां ने पी तनमे नाम मैं तब से आ रहे ह। जब मैं एक साल खावी निद्धाओ को मिरीण ओना के दो तो तब से लेके अब तक हमें जो हर साल इंप्रूवमेंट हो रही है, हम सब के लिए सुभी नहाएं भी बढ़ रही है, और हम के लिए बहुत जादा अच्छा एक्स्पीरिंस एता है यहां पर आनो, एक जो विश्वास होता है भगवान में, यहां पर आके प्रूव हो जात हमारा जैसे पूरा परिवार जुड़ा हो इंसे, बहुत कुछ मिला इंसे सेवा होती है, बावाज की किरपा अपवार रहती है, इस मेले में काफी पहले से तो बहुत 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 बढ़िया है Northern India का सबसे बढ़ा मेला होने के साथ-साथ इस मेले को अगर कोई चीज खास बनाती है, तो वो इस मेले से जुड़ीवी धार्मिक मानेता है और इस मेले में जो आप देख सकते हैं कि बहुत सारा तरह के जूले लगा जाते हैं, जो कि बच्चों के लिए भी खास तौर पर आकर्शन का केंदर बन रहते हैं Tech Foundation Network में बस आज इतना ही, सुचित्रा कॉल को दीजिए आग्या, नमस्कार